नमस्कार आप सभी को, एक बार फिर से हार्दिक स्वागत करता हूं Ashish Classes पर। फिफ्थ ऑफ अगस्त का फर्स्ट एडिटोरियल हम डिस्कस करेंगे और उससे पहले अगर आप पेड कोर्सेज एक्सेस करना चाहते हैं तो उसका तरीका है कि आपको एप्लीकेशन डाउनलोड करना है Ashish Classes। यहाँ पर दो ऐसे कोर्सेज हैं जो डिजिटल बोर्ड पर है, एक हिंदी टू इंग्लिश ट्रांसलेशन का बैच चल रहा है और एक यहाँ पे कंप्लीट बैच जो पूरा हो गया है वो है ग्रामर का बैच, ठीक है। तो ये आप बाई कर सकते हैं यहाँ से। और कुछ ई बुक्स भी हैं जिनमें अभी एक नया ई बुक लॉन्च किया गया है। एक नया ई बुक है अप्रैल मई जून। अप्रैल मई जून के जो वर्ड्स हैं, एडिटोरियल वर्ड्स, 1500 से अधिक वर्ड्स की एक बुक यहाँ पे लॉन्च कर दी गई है, ये आप बाई कर सकते हैं, ठीक है। और भी काफ़ी सारे कोर्सेज हैं, तो एक एप्लीकेशन ये भी है हमारा Ashish Classes इंग्लिश, इस पे आपको एडिटोरियल का बैच मिलता है। यहाँ पर एसएससी प्रीवियस ईयर पेपर्स मिलते हैं, यहाँ पर भी ई बुक्स अवेलेबल हैं। एक क्लोज टेस्ट पैराजम्बल का बैच यहाँ पर मिलेगा, ठीक है। तो ये कुछ पेड कोर्सेज के तरीके हैं एक्सेस करने के। अब हम स्टार्ट करेंगे आज का एडिटोरियल और स्टार्ट करेंगे पहले वोकैब देखेंगे। वोकैब पहले देखने से ये होगा कि जब ये वर्ड्स आप रिपीट होंगे, एक बार फिर से आपके सामने आएंगे तो आपको रिवीजन हो जाएगा। और जैसा कि मैं हमेशा बोलता हूँ कि रिवीजन सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ है। सैंक्टिटी क्या है भाई? सैंक्टिटी नाउन है। सैंक्टिटी का मतलब होता है the quality, the quality of being important. एक सैंक्टिटी पवित्रता भी होती है, लेकिन यहाँ जो यूज किया गया है ना वो इस रूप में यूज किया गया है, the quality of being important, महत्वपूर्ण होने का गुण। और अगर कोई चीज़ महत्वपूर्ण है तो फिर उसको संरक्षित रखना चाहिए। भाई सीधी सी बात, अगर कोई चीज़ इंपॉर्टेंट है तो उसको इज्जत बख्शनी चाहिए। तो फिर अगर कोई चीज़ इंपॉर्टेंट है तो उसको प्रिजर्व करना चाहिए, उसको प्रोटेक्ट करना चाहिए, ऐसा यहाँ पे सैंक्टिटी का मतलब निकलेगा। ओरिएंटेड है वो एडजेक्टिव है। ओरिएंटेड का मतलब होता है एम्ड या डायरेक्टेड। क्या मतलब होगा? एम्ड या डायरेक्टेड, मतलब किसी चीज़ के प्रति आप कोई काम करें। जैसे पब्लिक ओरिएंटेड एक वर्ड यहाँ पे आएगा, इसका मतलब पब्लिक के लिए, ठीक है, किसी के लिए, उन्मुख कह सकते हो हिंदी में। कंसर्टेड ये एडजेक्टिव है। कंसर्टेड का मतलब होता है कंबाइंड, या फिर आप कह सकते हो इसे यूनाइटेड। कंसर्टेड का मतलब है कंबाइंड या यूनाइटेड, संगठित को बोलते हैं, ठीक है। रिकर, रिकर वर्ब है, इसका मतलब होता है रिकर का टू हैपन अगेन, एक बार फिर से घटित होना, हैपन अगेन, फिर से घटित होना। टेम्प डाउन फ्रेजल वर्ब है, इसका मतलब रिड्यूस करना होता है, कम करना। टेम्प डाउन का मतलब कम करना। एमिकेबल एडजेक्टिव है, ये जो A B L E ending words होते हैं वो एडजेक्टिव्स होते हैं, इसका मतलब है फ्रेंडली या फिर पीसफुल।
मतलब या तो मित्रवत कह सकते हो या शांतिपूर्ण कह सकते हो। और ब्लॉकेड है वो नाउन है, इसका मतलब है, ब्लॉकेड का मतलब ले सकते हो आप, रुकावट है ये, तो रुकावट के लिए ऑब्स्टेकल कह सकते हो, ठीक है, या फिर बैरियर कह सकते हो, हिंड्रेंस कह सकते हो, रुकावट, बाधा, इसके लिए बोलते हैं ब्लॉकेड, नाउन है। तो ये तो आप स्क्रीनशॉट ले लें, उसके बाद में हम स्टार्ट करेंगे एडिटोरियल, ठीक है भाई। अब देखिए आज का एडिटोरियल है ओवर द बॉर्डर लाइन, काफ़ी आसान भाषा में लिखा गया है। ये असम और मिजोरम के बीच में जो सीमा विवाद है, कुछ रेजिडेंट्स थे वहाँ पे सीमा विवाद उनको लेकर हुआ, उनके बीच में हुआ, और उसके चलते वो रेजिडेंट्स से लेकर पुलिस की फायरिंग तक पहुँच गया, पैरामिलिट्री फोर्सेस देखती रह गई, कुछ वहाँ पे रोकने की कोशिश नहीं की गई। अभी क्या है कि दोनों, जो मुख्यमंत्री हैं दोनों स्टेट्स के, उन्होंने तय किया है कि अब शांतिपूर्ण तरीके से हल निकालेंगे कंटिन्यूअस टॉक के थ्रू। ये बातचीत हम करेंगे इस एडिटोरियल के माध्यम से। जो भी स्टूडेंट नया हो उनको बता देता हूं कि क्या अप्रोच हमारा रहेगा। एडिटोरियल इसलिए पढ़ते हैं हम ताकि ग्रामर रटने की कोई ज़रूरत ना पड़े, इसलिए पढ़ते हैं कि वोकैब रटने की ज़रूरत ना पड़े, बार बार में आती रहे इसी के अंदर। ट्रांसलेशन आप सीखें, आपका करंट अफेयर्स भी अपडेट हो, ये सब चीज़ें आपको समझ में आएंगी। एक सबसे इंपॉर्टेंट बात है कि जो एक कॉम्प्रिहेंशन सेगमेंट आता है एग्जाम में, चाहे वो क्लोज टेस्ट पूछे या फिर पैराजम्बल पूछे या फिर आरसी पूछे आपसे, तो वो भी आपको बहुत आसान लगे अगर एडिटोरियल्स रेगुलर पढ़ रहे हैं तो। तो एक रीडिंग हैबिट डेवलप करने के लिए एडिटोरियल्स हम लोग पढ़ते हैं, ठीक है। आप लोगों को बस इतना करना होता है कि पेन नोटबुक हमेशा लेकर बैठना है जब भी क्लास लें, रेगुलर क्लासेस लेनी है आपको। और क्लासेस का टाइमिंग आपको पता है, कोई नया हो उनके लिए बता रहा हूँ कि मंडे टू फ्राइडे हम लोग मिलते हैं। मंडे टू फ्राइडे, आज थर्सडे है, कल फ्राइडे, ठीक है। मंडे टू फ्राइडे टाइमिंग रहता है शाम को पाँच बजे। ये एक फिक्स शेड्यूल हमारा एक लगभग एक डेढ़ साल से चल रहा है, ठीक है ना। सैटरडे संडे आपके लिए फ्री रहता है। सैटरडे संडे मेरे लिए इसलिए फ्री क्योंकि मैं थोड़ा सा कुछ पारिवारिक काम भी हो सकते हैं, बहुत सारी चीज़ें हो जाती हैं, तो इसलिए मैं दो दिन फ्री रखता हूँ मेरे लिए, और आपके लिए फ्री इसलिए कि आप रिवीजन कर लें। उन दो दिन का भरपूर उपयोग कर सकते हो। काफ़ी सारे बच्चे रेगुलर हैं, काफ़ी सारे मुझे नाम भी पता है कि भाई वो बच्चे रिवीजन करते हैं उन दो दिनों के अंदर भी। तो ये एक प्रोसीजर अपनाना है आपको। पेन नोटबुक लेकर बैठें, जो जो छोटी छोटी बातें भी हों, जैसे हालांकि मैं बहुत सारी चीज़ें यहीं पर क्लियर कर देता हूँ आपको, जैसे सब्जेक्ट निकाल कर दूंगा, उसका वर्ब बताऊंगा आपको, जो ये अलग एक कलर में नज़र आता है ये वर्ड, उसका मीनिंग बताऊंगा, मीनिंग को बॉक्स में लिखकर बता देता हूँ। यहाँ पे तो खैर स्लाइड में जगह नहीं है इसलिए मैंने नहीं दिया, बाकी जिस स्लाइड में जगह होती है वहाँ पे मैं लिख देता हूँ कि इसका मतलब ये है। बस आपको तो ये करना है कि इसके अलावा कुछ चीज़ें हो तो आप नोट करते चलना और रिवीजन ज़रूर करते रहना, ठीक है। और आप लोगों से एक उम्मीद जो मैं लगाता हूँ कि आप शेयर ज़रूर करेंगे और सेशन को लाइक ज़रूर करके जाएंगे। ये दो चीज़ें मैं आप लोगों से चाहता हूँ, बाकी सब चीज़ें मैं आपके लिए कर देता हूँ। चले स्टार्ट करें। ओवर द बॉर्डर लाइन का मतलब क्या है?
बॉर्डर का मतलब सीमा, लाइन का मतलब रेखा, ओवर का मतलब ऊपर, सीमा रेखा पर। सीमा रेखा किसकी? असम और मिजोरम की सीमा रेखा पर, उसको लेकर यह आर्टिकल लिखा गया है। तो देखिए, the drawing down, draw down का मतलब कम करना होता है, रिड्यूस करना होता है, लिख सकते हैं। इसका मतलब है रिड्यूस, रिडक्शन, कटौती। तो ड्राइंग डाउन ऑफ टेंशंस, परेशानियों में कटौती, कहां पर? इन दो के बीच, असम और मिजोरम के बीच। एटलीस्ट कम से कम, एट द लीडरशिप लेवल, कम से कम नेतृत्व के स्तर पर, मतलब मुख्यमंत्री तो कम से कम ये चाह ही रहे हैं कि यहाँ पे झगड़ा जो है वो समाप्त हो जाए। विद द रेस्पेक्टिव गवर्नमेंट्स, ऐसा कब कैसे लग रहा है लेखक को? क्योंकि जो दोनों की सरकारें हैं, रेस्पेक्टिव गवर्नमेंट्स मतलब असम है तो असम की सरकार, मिजोरम है तो मिजोरम की सरकार। अनाउंसिंग, ये घोषणा कर रही है, विद आ गया तो अनाउंसिंग लग गया। The withdrawal of F I Rs, कि ये अब वापस लेना चाह रही है। विड्रॉल का मतलब होता है वापस लेना। F I Rs against the chief minister of Assam and a Rajya Sabha M P from Mizoram, कि एक तो असम के मुख्यमंत्री के खिलाफ एफआईआर दर्ज करवाई गई थी, फिर असम ने दर्ज करवा दी मिजोरम के एक एमपी, राज्यसभा एमपी के खिलाफ, तो अब वापस लेने का विचार कर रही है। अमंग अदर स्टेप्स, मतलब और भी इन्होंने कदम उठाए हैं, लेकिन एक कदम ये उठाया है शांति की पहल करने के लिए। Comes as a great relief, ये जो ड्राइंग डाउन है, ये जो रिडक्शन है, ये आया है एक बहुत बड़ी राहत के रूप में। रिलीफ नाउन है, ग्रेट यहाँ पे एडजेक्टिव है। तो एक बार फिर से ट्रांसलेशन समझेंगे, उसके बाद में इसके पीछे की कहानी समझेंगे। कह रहा है कि भाई टेंशन्स में जो कमी आई है असम और मिजोरम के बीच में, कम से कम नेतृत्व के स्तर पर तो आई ही है। ऐसा इस, इस तरीके से हुआ है कि दोनों सरकारें जो हैं अब वो अनाउंस कर रही हैं कि भाई, आ, मिजोरम वाले कह रहे हैं कि जो असम के मुख्यमंत्री के खिलाफ हमने एफआईआर दर्ज कर वापस ले लेंगे। इधर असम ने कहा कि भी मिजोरम के एमपी के खिलाफ जो हमने एफआईआर दर्ज करवाई वापस ले लेंगे। और भी कुछ स्टेप्स यानी अनाउंस किए हैं, उनके बीच ये स्टेप्स मुख्य हैं। और ये जो ड्राइंग डाउन हुआ है, ये जो कटौती हुई है इन टेंशन्स में, ये एक बड़ी राहत के रूप में आई है। ठीक है, अच्छा ड्राइंग डाउन सब्जेक्ट है, इसकी वर्ब कम्स है, ड्राइंग डाउन सिंगुलर इसलिए कम्स। अच्छा, इसको अगर आप ये मान के चलें, ये प्रेजेंट सिंपल है वैसे। अब प्रेजेंट सिंपल को अगर वैसे पढ़ता हूं मैं तो इसको हैबिचुअल एक्शन के रूप में नहीं लेना है आपको। आप ऐसे लें कि ऐसा होता है, तो ऐसा तो है नहीं कि दोनों राज्यों के बीच में हमेशा विवाद होता है, इसलिए इसको आप थोड़ा सा कॉन्टेक्स्ट को समझते हुए लेंगे तो इसका मतलब निकलेगा कि आया है, है ना, मतलब ऐसा हुआ है। और बिटवीन है, बिटवीन के साथ में कोरिलेटिव कंजंक्शन जो है वो एंड का प्रयोग करते हैं, ये एक पेयर याद रखें, बिटवीन के साथ में एंड लगता है। ठीक है, अच्छा इसके अतिरिक्त कुछ नई चीज़ें यहाँ पे कुछ खास नहीं है। <coughs> अमंग जो है वो दो से अधिक के लिए लगता है, चूंकि अदर स्टेप्स दे रखा है तो यहाँ पे संख्या तो है नहीं, तो we can consider the given, uh, noun as plural and more than two, इस कारण से यहाँ पे अमंग का प्रयोग है। आगे देखते हैं, दीज एक्शंस, ये जो कार्य हैं फॉलोड, ये किसके बाद हुए? फॉलो का मतलब इससे पहले कुछ घटनाएं घटी हैं उसके बाद में ये हुआ है। तो ये जो कार्य किए हैं, एफआईआर का विड्रॉल किया है, कुछ और स्टेप्स भी इन्होंने लिए हैं, ये जो कार्य हैं ये किसके बाद हुए? जब छह पुलिस वाले मर गए और एक सिविलियन मारा गया, एक नागरिक मारा गया फ्रॉम असम, असम से नागरिक था, ठीक है, in a violent gun fight, किसमें? एक हिंसक गन फाइट हुई थी। गन फाइट मतलब गोलाबारी दोनों तरफ से हो रही थी। In the border town of Vairengte in Mizoram. ये कहाँ की बात है? ये सीमा पर एक कस्बा है, ये नाम है उस कस्बे का, मिजोरम में पड़ता है, यहाँ पे लड़ाई हुई थी। कब की बात है? जुलाई 26 को। विच एग्जासरबेटेड, और ये जो लड़ाई हुई थी ना गन फाइट, ये इसके लिए विचार है, ये एग्जासरबेट हो गई। एग्जासरबेट का मतलब होता है मेक वर्स, किसी चीज को और बदतर कर देना, वर्सन होना, ठीक है। ये और ज्यादा बदतर हो गई एंड ऑलरेडी फ्रॉड सिचुएशन, मतलब इसने और ज्यादा खराब कर दिया किसको? पहले से फ्रॉड सिचुएशन को। फ्रॉड का मतलब होता है टेंस, फ्रॉड का मतलब टेंस या फिर कहेंगे डिफिकल्ट, जो परेशानी भरा है, जो मुश्किलों से भरा है, उसे कहते हैं फ्रॉड। तो पहले से जो मुश्किल परिस्थिति है उसको इसने और ज्यादा बदतर कर दिया। बिटवीन द स्टेट्स का मतलब इन दोनों राज्यों में, राज्यों की बिटवीन इसलिए कि दो राज्यों की बात है, असम और मिजोरम, इसलिए बिटवीन लगा दिया। अब ये दीज जो है यहाँ पे, दीज डेमोन्स्ट्रेटिव एडजेक्टिव है। ये एडजेक्टिव इसलिए है क्योंकि आगे नाउन दे रखा है आपको, अगर आगे नाउन नहीं होता तो मैं इसको डेमोन्स्ट्रेटिव प्रोनाउन भी कह सकता था। दीज एक्शंस, दीज प्लूरल है, इस कारण से एक्शंस आ रहा। अगर यहाँ पे दिस होता तो एक्शन ही आता। दीज एक्शन सब्जेक्ट है, इसकी वर्ब यहाँ पे क्या है? फॉलोड। एग्जासरबेटेड का मीनिंग क्या है वो देख ही लिया आपने, और बाकी कुछ खास इसमें नहीं है। फ्रॉड का मतलब टेंस या डिफिकल्ट होता है, परेशानी से भरा होता है। आगे देखिए, the retaliatory actions, retaliatory actions, actions का मतलब कार्य, रिटेलिएटरी का मतलब बदला लेने की भावना से किए गए कार्य। तो प्रतिशोधात्मक जो एक्शंस हैं, जैसे कि क्या क्या किया, सच एज उदाहरण देने के आता है, जैसे कि एफ I R file की गई अगेंस्ट प्रोमिनेंट रिप्रेजेंटेटिव्स। किनके खिलाफ एफ I R की गई? प्रोमिनेंट का मतलब होता है मुख्य, प्रमुख, रिप्रेजेंट, रिप्रेजेंटेटिव क्या होता है? प्रतिनिधि। तो प्रमुख प्रतिनिधियों के खिलाफ एफ I R दर्ज कराने का कार्य एट ए टाइम, वो भी ऐसे समय पर, व्हेन, ये एडवर्ब ऑफ टाइम आ गया, जब लोकल्स, लोकल्स का मतलब स्थानीय लोग, in the Barak valley in Assam, तो बराक घाटी है असम के अंदर, वहां पे जो स्थानीय लोग हैं, हैड ऑलरेडी इम्पोज्ड, उन्होंने पहले ही, इम्पोज का मतलब थोपना होता है, उन्होंने लगाया हुआ था ब्लॉकेड। ब्लॉकेड क्या था? बैरियर, ऑब्स्ट्रक्शन, ऑब्स्टेकल, पहले ही हमने देख लिया था। तो उन्होंने लगाया हुआ था एक बैरियर लगाया हुआ था। किस लिए? डिसअलाउिंग, अलाउ, अलाउ का ऑपोजिट है, अलाउ का मतलब अनुमति देना, ये अनुमति नहीं दे रहे थे। किसकी? ट्रक्स विद इसेंशियल गुड्स, कि आवश्यक सामान लेकर जो ट्रक उस घाटी से गुजर रहे थे उनको इन्होंने रोक दिया कि वो सामान इधर से आवाजाही उन्होंने रोक दी फ्रॉम एंटरिंग मिजोरम। और किस लिए रोक दी? रोका है इन्होंने किस लिए? मिजोरम में एंटर करने के, करने से रोक दिया, ठीक है। सीम्ड, अब ये सीम्ड किसके लिए आ रहा है? अब यहाँ से यहाँ तक की बात है, वो तो थोड़ा सा घटनाक्रम इसने बता दिया, ठीक है। अब यहाँ से यहाँ तक के बाद घटनाक्रम बता दिया। तो रिटेलिएटरी एक्शंस जो हैं <clears throat> वो ऐसे प्रतीत हुए टू इंडिकेट कि ये संकेत दे रहे हैं that the state leaderships, states plural है, इस कारण से देखो एस के बाद में अपोस्ट्रोफी है, अगर ये सिंगुलर होता तो एस से पहले अपोस्ट्रोफी होता। लीडरशिप्स नेतृत्व है, चूंकि दोनों राज्य हैं, दो नेतृत्व हैं, इसलिए यहाँ पे प्लूरल है, ये प्लूरल है, ठीक है। कि जो स्टेट के लीडरशिप्स है वर थ्रोइंग अवे देयर स्केबेड। अब देखो स्केबेड जो शब्द होता है इसका मतलब वैसे शीथ होता है, केस होता है जिसमें तलवार रखी जाती है। वैसे ये पूरा एक फ्रेज के रूप में लेंगे, थ्रो अवे, थ्रो अवे स्केबेड का मतलब होता है to make unlikely to happen, sorry इसका मतलब होता है कि भाई हर वो प्रयास जो शांति के लिए किया जाता है उसको अबेंडन कर देना। तो इसमें लिख लीजिए abandon all the possible efforts, abandon all the possible efforts to make peace, शांति स्थापित करने के हर एक संभव प्रयासों को छोड़ देना, उसको बोलते हैं क्या? ये थ्रो अवे स्केबेड, ठीक है। मिलिटेट अगेंस्ट, मिलिटेट अगेंस्ट का मतलब होता है to make unlikely to happen, to make unlikely to happen मतलब किसी चीज को असंभव कर देना, घटित ना हो ऐसा मतलब कर देना, रोक देना घटित होने से, उसको बोलते हैं मिलिटेट अगेंस्ट। तो इन्होंने ऐसा लगा, ये जो एक्शंस हुए ये ऐसा लगा कि ये संकेत दे रहे हैं कि स्टेट की लीडरशिप जो है वो मतलब शांति स्थापित करना ही नहीं चाहती है, militating against their own moves to restore calm, और उनके खुद के जो कदम थे शांति वापस से स्थापित करना, पुनर्बहाल करने के, उनको रोक रहे हैं, ठीक है। फिर समझना, रिटेलिएटरी एक्शन प्रतिशोधात्मक कार्य, जैसे कि एफआईआर दर्ज करवाई गई दोनों जो स्टेट हैं उनके प्रमुख प्रतिनिधि हैं उनके खिलाफ, और वो भी उस समय जब बराक घाटी जो है असम में, वहाँ के जो स्थानीय नागरिक हैं उन्होंने पहले से ही एक बैरियर लगाया हुआ था। उस बैरियर लगाने से क्या हुआ कि जो एसेंशियल गुड्स लेकर ट्रक जाए आवाजाही हो रही थी उसको उन्होंने रोक दिया था, ठीक है, मिजोरम में एंटर नहीं होने दे रहे थे। तो ये जो रिटेलिएटरी एक्शंस हैं ये ऐसे प्रतीत हुए, ये सब्जेक्ट है, ये वर्ब है इसकी, कि ये संकेत दे रहे हैं कि भाई स्टेट के जो नेतृत्व है वो खुद ही मतलब यहाँ पे शांति स्थापित करने का जो प्रयास है उसको मतलब ख़त्म कर रहे हैं, और जो उनके खुद के मूव्स थे, उनके जो खुद के प्रयास थे, अ, शांति को पुनर्बहाल करने के, उसको घटित नहीं होने दे रहे हैं, ठीक है। भी शांति स्थापित करने के लिए आपको कुछ कॉम्प्रोमाइज़ करने पड़ते हैं। आप अगर एफआईआर दर्ज करवा रहे हो, आप अगर ये ब्लॉकेड चल रहा है उसको नहीं हटवा रहे हो, इसका मतलब फिर आप शांति स्थापित नहीं करना चाहते। अब इसमें सच एज का प्रयोग हम एग्जाम्पल देने के लिए करते हैं, ये ध्यान रखिएगा। सच एज का प्रयोग एग्जाम्पल देने के लिए करते हैं। वैन है वो टाइम के लिए आता है, तो ये इसके लिए आर एडवर्ब ऑफ टाइम है यहाँ पे, ठीक है। और डिसअलाउिंग जो है ये प्रेजेंट पार्टिसिपल यहाँ पे बन रहा है, ठीक। एक्शंस नाउन है, रिटेलिएटरी एडजेक्टिव है, दैट डिटर्मिनर है। और इसमें क्या था खास, और तो सब कुछ पता ही आपको, तो ये नोट कर लीजिएगा। इसके बाद देखिए आफ्टर ऑल आखिरकार, <clears throat> आफ्टर ऑल का मतलब आखिरकार, the government had taken the right decision, सरकारों ने सही डिसीजन लिया। सरकारें क्यों कहा इसने, क्योंकि एक तरफ मिजोरम की सरकार है, एक तरफ असम की सरकार है। तो अंततः गवर्नमेंट्स ने बिल्कुल सही डिसीजन लिया। क्या डिसीजन लिया? To withdraw their police forces, उन्होंने अपनी अपनी जो पुलिस फोर्सेज हैं उनको विड्रॉ कर लिया, वापस बुला लिया। From a 4 kilometre disputed stretch, कहां से? 4 किलोमीटर का विवादास्पद एक क्षेत्र था। स्ट्रेच का वैसे फैलाव होता है, यहाँ पे एरिया कह सकते हो, रीजन कह सकते हो। तो 4 किलोमीटर का विवादास्पद क्षेत्र था, वहां से पुलिस फोर्सेज को वापस बुला लिया। एंड लेट इट बी, और एक काम और किया। लेट का मतलब ऐसे होता है अलाउ टू डू समथिंग, और क्या कर दिया, इस क्षेत्र को, ये जो इट है ये इस स्ट्रेच के लिए आ रहा है, इस क्षेत्र को छोड़ दिया। बी मैंड, मैन का मतलब होता है ऑपरेट करना, कि भाई ये संचालित हो, ये ऑपरेट हो, किसके द्वारा? सेंट्रल पैरामिलिट्री फोर्सेस के द्वारा, केंद्रीय अर्धसैन्य बलों के द्वारा। कब तक? जब तक कि अब permanent solution is found on the border question, कि जो सीमा विवाद है, क्वेश्चन का मतलब यहाँ डिस्प्यूट पढ़िए, कि जो सीमा विवाद है उसका स्थायी हल निकल जाए तब तक, ठीक है। फिर समझो, आखिरकार गवर्नमेंट्स ने बिल्कुल सही डिसीजन लिया। डिसीजन क्या लिया कि पुलिस फोर्सेस को विड्रॉ कर लिया, कहां से? 4 किलोमीटर के विवादास्पद क्षेत्र से। ये नाउन है या एडजेक्टिव है। और क्या किया, यहां जैसे हेड टेकन है वैसे यहाँ पे हेड की जरूरत नहीं लगाने की, सीधा लेट लगा दिया इसने। तो ये कह रहा है कि हेड लेट ही पढ़ना, और इसने एक काम और किया कि इसको छोड़ दिया, इस क्षेत्र को छोड़ दिया कि ये ऑपरेट किया जाएगा पैरामिलिट्री फोर्सेस के द्वारा। कब तक? जब तक कि इस बॉर्डर क्वेश्चन का, इस सीमा विवाद का स्थायी समाधान ना निकल जाए, ठीक है। सोल्यूशन जो है वो नाउन है और, अ, परमानेंट है वो एडजेक्टिव है। आगे देखिए, but the blockade and the damage, लेकिन जो ये व्यवधान है, जो ये रुकावट है, जो ये बैरियर था, ऑब्स्ट्रक्शन था, ऑब्स्टेकल था, और डैमेज जो नुकसान यहाँ पे हुआ, caused to the only rail, rail line connected to Mizoram. तो ये जो ब्लॉकेड और डैमेज है जो कि हुआ किसका, एकमात्र जो ले-, रेल लाइन थी। देखो द ओनली लगता है, इसका मतलब एकमात्र है, ओनली लगाओगे तो केवल होता है। तो जो एकमात्र रेल लाइन जो जुड़ी हुई थी मिजोरम से, उससे उसको जो नुकसान हुआ है, उस पर जो व्यवधान लगाया गया था, इस चीज ने क्या किया, इसने मैटर को और ज्यादा टफ कर दिया और अधिक मुश्किल कर दिया मामलों को। कल्मिनेटिंग, कल्मिनेट का मतलब होता है शीर्ष पर पहुंचना, मतलब ये अंततः जाकर इस स्थिति में तब्दील हो गया। और तब्दील हो गया किस चीज में कि Mizo bar association filing a PIL before the Aizawl bench of the Guwahati high court against the economic blockade. कि ये जो मिजो बार एसोसिएशन है, ठीक है, वकीलों की एक एसोसिएशन है, इसने एक पीआईएल दायर की। पीआईएल होता है पब्लिक इंटरेस्ट लिटिगेशन, जनहित याचिका, ठीक है, किसके सामने? इस पीठ के सामने, जजेस की एक बेंच है आइजवाल बेंच, उसके सामने। ये कहाँ की बेंच है? गुवाहाटी हाई कोर्ट की। और किसके खिलाफ यहाँ पे पीआईएल दायर की? इकोनॉमिक ब्लॉकेड की भी आर्थिक व्यवधान यहाँ पे आ रहे हैं, इसलिए इन्होंने पीआईएल दायर कर दी, ठीक है। तो ब्लॉकेड और डैमेज यहाँ पे सब्जेक्ट है, उसकी वर्ब मेड है। कल्मिनेटिंग प्रेजेंट पार्टिसिपल है, इसका मतलब इस रूप में तब्दील होना, अंततः जाकर इस रूप में तब्दील होना, इसके लिए कल्मिनेट किया गया है। आगे देखिए, the chief ministers now seem committed to talks. मुख्यमंत्री जो हैं अब ऐसा लगता है कि प्रतिबद्ध हैं, कमिटेड के साथ टू लगता है, किस लिए? बातचीत को लेकर। अच्छा, कमिटेड टू के बाद में अगर यहाँ पे वर्ब आती तो आईएनजी रूप में लगाना होता, अगर यहाँ वर्ब लगानी होती तो आईएनजी रूप में लगती, लेकिन ये टॉक्स यहाँ पे नाउन है इसलिए आईएनजी नहीं है। तो कह रहा है मुख्यमंत्री जो हैं अब ऐसा लगता है कि प्रतिबद्ध है बातचीत को लेकर, ठीक है। With Assam's Himanta Biswa Sarma even suggesting that, इसमें असम के जो मुख्यमंत्री हिमंता बिस्वा शर्मा हैं उन्होंने तो यहां तक ही सजेस्ट कर दिया, इवन जो है वो इंफेसाइज कर रहा है, यहां तक भी इन्होंने सुझाव दिया that is government will approach, कि उनकी सरकार जो है वो जाएगी कहां पे? सुप्रीम कोर्ट। सुप्रीम कोर्ट से पहले दय है, ध्यान रखिए। To find an amicable solution, किस लिए जाएगी? एक ऐसे हल को निकालने जो कि मित्रवत तरीके से निकल जाए, शांतिपूर्ण तरीके से निकल जाए। एमिकेबल का सिनोनिम देखा था, फ्रेंडली होता है और इसका पीसफुल होता है। फिर समझो, मुख्यमंत्री जो हैं अब ऐसा लगता है कि बातचीत को लेकर प्रतिबद्ध हैं। इसमें असम के जो मुख्यमंत्री हिमंता बिस्वा शर्मा हैं उन्होंने तो यहां तक भी सजेस्ट किया कि उनकी सरकार जो है वो सुप्रीम कोर्ट जाएगी, किस लिए? शांतिपूर्ण तरीके से हल निकालने के लिए। कंटिन्यूइंग टॉक्स मतलब लगातार होने वाली बातचीत, टॉक्स नाउन है, कंटिन्यूइंग प्रेजेंट पार्टिसिपल है, एडजेक्टिव है। तो लगातार बातचीत बिना रिक्रिमिनेशन के। रिक्रिमिनेशन का मतलब होता है म्यूचुअल एक्यूजेशन, मतलब परस्पर एक दूसरे पर आरोप लगाना, ठीक है। असम वालों ने कहा मिजोरम वाले गलत कर रहे हैं, मिजोरम वालों ने कहा असम वाले गलत कर रहे हैं, ये रिक्रिमिनेशन है। तो कंटिन्यूइंग टॉक्स, लगातार बातचीत, और वो भी किसके बगैर? परस्पर आरोप प्रत्यारोप लगाने के बगैर। ये एकमात्र तरीका है, ये कंटिन्यूइंग टॉक्स की वर्ब है, ये द ओनली एकमात्र वे आउट, वे आउट का मतलब सोल्यूशन, ठीक है, सोल्यूशन। और एक बात ध्यान रखना, सोल्यूशन किस चीज का है उसके लिए टू का प्रयोग करते हैं, ठीक है। तो ये एकमात्र तरीका है किसका? हल निकालने का। हल किसका? टेम्प डाउन करने का। टेम्प डाउन का मतलब क्या होता है? रिड्यूस करना, कि टेंशन कम की जा सके दोनों स्टेट्स के बीच। तो लगातार बातचीत और उसमें आरोप प्रत्यारोप अगर नहीं है तो ये एकमात्र तरीका होगा टेंशन को कम करने का दोनों राज्यों के बीच। नेक्स्ट देखिए, the situation should never have come to this, ये शुड हैव कम, ठीक है, ये जब मॉडल के साथ हैव प्लस थर्ड फॉर्म है तो ये पास्ट में ले गया, इसका मतलब सिचुएशन कभी भी ऐसी नहीं होनी चाहिए थी, यहां तक नहीं आनी चाहिए थी। What began as a conflict, जो कुछ भी, व्हाट की वर्ब्स बिगेन है, और what began as a conflict पूरा एक क्लोज है, इसकी वर्ब यहाँ पे आगे मिलेगी आपको। तो कह रहा है जो कुछ भी शुरू हुआ एज ए कॉन्फ्लिक्ट, एक विवाद के रूप में, कॉन्फ्लिक्ट का संघर्ष, स्ट्रगल कह सकते हो, विवाद कह सकते हो, किसके बीच में? राज्यों के रेजिडेंट्स के बीच में, ठीक है। तो जो कुछ भी शुरू हुआ एक कॉन्फ्लिक्ट के रूप में राज्यों के रेजिडेंट्स के बीच में, कहां पर? सीमा क्षेत्र पर, that is disputed between them. और ये सीमा क्षेत्र कौन सा है जो उनके बीच में विवादास्पद है, डिस्प्यूटेड है। मॉर्फ्ड इनटू, तो ये जो मॉर्फ इनटू है इसका मतलब होता है चेंज इनटू या ट्रांसफॉर्म इनटू। तो बदलाव किस चीज में हो रहा है उसके लिए इनटू का प्रयोग करेंगे, ट्रांसफॉर्म कह सकते हो, वो बदल गया। क्या चीज? What began as a conflict, ये पूरा जो क्लोज है उसकी वर्ब है ये मॉर्फ इनटू। तो जो कुछ भी एक संघर्ष के रूप में शुरू हुआ, लड़ाई के रूप में शुरू हुआ राज्यों के, अ, नागरिकों के बीच, बॉर्डर एरिया में, अ, जो कि डिस्प्यूटेड है उनके बीच में, वो बदल गया। अ वायलेंट बैटल, एक हिंसक लड़ाई में, बिटवीन पुलिस, और लड़ाई किसके बीच चली? पुलिस वालों के बीच। With paramilitary forces doing little, और इसमें पैरामिलिट्री फोर्सेज जो हैं, जो अर्धसैन्य बल है, उन्होंने कुछ भी नहीं किया। लिटिल का मतलब नो या नथिंग, क्योंकि लिटिल के पहले ना ए है ना द है। लिटिल से पहले जब ना ए आएगा ना द आएगा, इसका मतलब है नो या नथिंग। इन्होंने कुछ नहीं किया, किस चीज के लिए? इसे नियंत्रित करने के लिए या फिर इसे रोकने के लिए। हॉल्ट का मतलब होता है स्टॉप। तो ना तो इन्होंने रोका कुछ इसको और ना ही इन्होंने नियंत्रित करने का प्रयास किया। देयर रोल, किनका रोल? पैरामिलिट्री फोर्सेस का। उनका जो रोल रहा किसमें? वायलेंस को रोकने में और सिक्योरिंग द पीस, और शांति स्थापित करने में। सिक्योर का मतलब यहां पे ऑब्टेन मान लो, शांति प्राप्त करने में, ठीक है। इन द बॉर्डर एरियाज, सीमा क्षेत्रों में, बिटवीन द स्टेट, दोनों राज्यों के बीच में, विल नाउ बी पैरामाउंट, अब ये सर्वोच्च, सर्वोच्च होगा। पैरामाउंट का मतलब एक्मे या अपोजी या अपेक्स, सबसे ऊपर टॉप पर होगी ये बात। अब उनका जो रोल है पैरामिलिट्री फोर्स का, किस चीज में? हिंसा को रोकने में और पीस सिक्योर करने में, पीस प्राप्त करने में बॉर्डर एरियाज में दोनों स्टेट्स के बीच, वो सबसे बड़ी बात अब होगी। इनको मतलब कंट्रोल करना ही पड़ेगा। इवन एज, इवन एज का मतलब होता है वाइल, जब दो काम साथ में हो तो वहां पे आप इवन एज का प्रयोग कर सकते हैं। जबकि the Assam government must compel, compel का मतलब होता है भाई इंपेल, इसका मतलब फोर्स करना, मजबूर करना। तो कह रहे हैं Assam government must compel residents, साथ ही असम सरकार जो है उसको जरूर से जरूर रेजिडेंट्स को इंपेल करना पड़ेगा, फोर्स करना पड़ेगा to avoid continuing the blockade. क्या करना पड़ेगा? किस चीज के लिए फोर्स करना रेजिडेंट्स को? रेजिडेंट्स को मजबूर करना पड़ेगा कि वो अवॉइड करें, वो बचें किस चीज से? इस ब्लॉकेड को कंटिन्यू करने, जो रास्ता रोक रखा उन्होंने उस चीज को कंटिन्यू करने से बचें। अवॉइड के बाद में जब कोई आपको वर्ब लगानी है तो आईएनजी फॉर्म में लगती है, इसका मतलब अवॉइड अपने बाद में जेरेंड का यूज लेता है, अवॉइड का जेरेंड लगेगा, तो ये जेरेंड है यहाँ पे कंटिन्यूइंग, ठीक है। नेक्स्ट देखिए, An important inquiry into, inquiry के साथ इनटू लगता है, इंक्वायरी नाउन है, इसमें इनटू लगेगा। अगर प्रोब शब्द का प्रयोग होता तो भी इनटू लगता है यहाँ पे। एक इम्पार्शियल इंक्वायरी है, सॉरी इम्पार्शियल का मतलब अनबायस्ड, अनप्रेजुडिस्ड, जो बिना पक्षपात के की जाए, जस्ट तरीके से, न्यायोचित तरीके से की जाए। तो एक निष्पक्ष जांच किसमें, into the sequence of events, कि घटनाक्रम किस किस तरीके से ये हुआ है ना, क्या सीक्वेंस रहा, क्या क्रम रहा, उसकी इंक्वायरी। दैट लेड टू, अब ये दैट आ रहा है किसके लिए, जो, अ, इवेंट्स है उसके लिए। तो ये वो इवेंट्स जो कि आगे चलकर तब्दील हो गए, लीड की सेकंड फॉर्म में लेड, जो तब्दील हो गए किस में, फायरिंग इंसिडेंट, गोलाबारी के घटना में, एंड डेथ्स, और फिर मृत्यु हुई कुछ लोगों की, मस्ट ऑल्सो बी हेल्ड। तो ये जो इंक्वायरी है वो निश्चित रूप से होनी चाहिए। होल्ड की थर्ड फॉर्म हेल्ड है, बी हेल्ड पैसिव वॉइस है, तो ऐसी इंक्वायरी जरूर से होल्ड की जानी चाहिए, सो that ताकि सच ए सिचुएशन, ताकि ऐसी कोई स्थिति डज नॉट रिकर, फिर से ना हो। रिकर का मतलब हैपन अगेन, फिर से ये घटित ना हो। सच के बाद में नाउन है वो सिंगुलर आ रही है तो इसलिए ए लगा दिया। अगर सिचुएशंस होता तो यहाँ पे ए नहीं आता, ये दोनों सिचुएशन हो सकती हैं सच के बाद में। On the question of settling the borders, ये जो प्रश्न है किसका प्रश्न, ऑन सेटलिंग द बॉर्डर्स, कि बॉर्डर्स को सेटल किया जाए to the satisfaction of both states, कि सीमा जो क्षेत्र है उसको इस तरीके सेटल करें ताकि दोनों राज्यों को संतुष्टि मिले, दोनों संतुष्ट हो, असम को भी प्रॉब्लम ना हो, आपत्ति ना हो, मिजोरम को भी आपत्ति ना हो, इस स्तर पे अ कंसर्टेड, तो कह रहा है कि भाई इस क्वेश्चन को सेटल करने के लिए एक कंसर्टेड मतलब कंबाइंड यूनाइटेड, एक संयुक्त पीपल ओरिएंटेड अप्रोच, मतलब पीपल को ध्यान में रखकर एक approach by the respective authorities, respective मतलब क्रमशः अधिकारियों के द्वारा, असम के अधिकारी, मिजोरम के अधिकारी, विद द फैसिलिटेशन, फैसिलिटेशन का मतलब यहाँ पे हेल्प मान लो, वैसे होता है किसी चीज को आसान करने की प्रक्रिया, फैसिलिटेट करने की क्रिया, किसके साथ, हेल्प के साथ, सरकार के हेल्प, केंद्र के हेल्प के साथ। कैन स्ट्राइव टू, स्ट्राइव का मतलब होता है प्रयास करना, किसी चीज प्राप्त करने का, है ना, अचीव करने का प्रयास करना। तो ये जो चीज है ये यहाँ पे एक संघर्ष हो सकता है, एक स्ट्राइव हो सकता है टू अचीव, प्राप्त करने के लिए, that instead of a purely judicial, क्या है ये, जूरी, जूरिडिकल अप्रोच, ठीक है, that instead of a purely juridical approach that seeks to address this via the state's respective historical claims. Instead of मतलब के बजाय, किसकी बजाय, अ प्योरली शुद्ध रूप से, जुरिडिकल अप्रोच का मतलब भी कोर्ट में जाने की बजाय, ठीक है, यूं कह दो जुरिडिकल का मतलब कोर्ट से संबंधित अप्रोच बताइए आपको। दैट सीक्स टू, दैट यहां पे आ रहा है इसके लिए, ये जुरिडिकल अप्रोच क्या है, जो ये चाहती है कि एड्रेस, सीख का तलाशना, चाहना, मांग करना, एड्रेस मतलब रेक्टिफाई करना, this via the states respective historical claims, कि भाई ज्यूरिडिकल अप्रोच ये कहती है कि इस चीज को हल किया जाए किसके द्वारा, वाया मतलब माध्यम से, स्टेट के रेस्पेक्टिव हिस्टोरिकल क्लेम्स, कि मिजोरम का ऐतिहासिक दावा क्या रहा है, असम का ऐतिहासिक दावा क्या रहा है, उस आधार पर सोल्व करें। अ मेथड, ये एक ऐसा तरीका है that is used to settle sovereign claims, जो कि इस्तेमाल किया जाता है सेटल मतलब, अ, निपटारा करने के लिए। सोवेरिन का मतलब होता है जो कहता है कि भाई सुप्रीम पावर हमारा है, सोवेरिन का मतलब सुप्रीम पावर या इंडिपेंडेंट होना, हम किसी के अधीन नहीं आते यहाँ पे। तो ये जो दावे हैं उनको सेटल करने के लिए ऐसा किया जाता है। बहुत लंबा सेंटेंस हो गया, फिर से देखना इसको। तो कह रहा है on the question of settling the borders to satisfaction of both states. तो इस प्रश्न पे अगर बात करें, प्रश्न क्या है कि भाई बॉर्डर्स को सेटल किया जाए दोनों राज्यों के सेटिस्फैक्शन के स्तर तक। तो इस प्रश्न पर एक संयुक्त और पीपल ओरिएंटेड अप्रोच, एक संयुक्त मतलब मिलजुल कर और लोगों के लिए अप्रोच, ये क्या था? ओरिएंटेड का मतलब डायरेक्टेड या एम्ड, तो लोगों के लिए जो अप्रोच है किसके द्वारा? रेस्पेक्टिव अथॉरिटीज, मतलब मिजोरम के अधिकारी मिजोरम वालों के लिए, असम के अधिकारी असम के लोगों के लिए, ठीक है। With the facilitation of the centre, और इसमें सहयोग किसका हो? केंद्र सरकार का। तो ये जो अप्रोच है ये क्या कर सकती है? ये स्ट्राइव कर सकती है, मतलब कोशिश कर सकती है किसके लिए? प्राप्त करने के लिए, ठीक है। दैट इस चीज को, किस चीज को? ये जो संतुष्टजनक तरीके से हल निकल जाए इस चीज को प्राप्त करने के लिए कोशिश कर सकती है। किसकी बजाय? इस पूरे तरीके से ज्यूरिडिकल अप्रोच की बजाय, मतलब पूर्णतया आप कोर्ट में ना ले जाएँ मुकदमा, यहाँ पे अगर आप पीपल ओरिएंटेड अप्रोच अपनाएँ, एक संयुक्त प्रयास करें तो ऐसा हो सकता है, ठीक है। ज्यूरिडिकल अप्रोच क्या होती है? ज्यूरिडिकल अप्रोच चाहेगी कि भाई इस मुद्दे को सोल्व करें स्टेट्स के रेस्पेक्टिव हिस्टोरिकल क्लेम्स के द्वारा, राज्यों के जो क्रमशः ऐतिहासिक दावे हैं उसके द्वारा, ठीक है। अब कह रहा है ये जो अप्रोच बता रहे हैं ना, ये अप्रोच एक ऐसा तरीका है जो कि सोवरेन क्लेम्स को, अ, सेटल करने के लिए यूज किया जाता है। काफ़ी लंबा चौड़ा सेंटेंस है, बाकी a concerted people oriented approach subject है, इसकी वर्ब जो है वो ये कैन स्ट्राइव है। दैट रिलेटिव प्रोनाउन है, इसकी वर्ब ये सीक्स है। फिर यहाँ पे दैट, अ, दे रखा है, अ मेथड की, मेथड के लिए रिलेटिव प्रोनाउन है, इसकी वर्ब इज यूज्ड है जो कि पैसिव वॉइस है। सॉवरेन का मतलब सुप्रीम पावर को बोलते हैं, इंडिपेंडेंट को बोलते हैं। स्ट्राइव का मतलब संघर्ष करके प्राप्त करना होता है, ठीक है। आगे देखिएगा, आफ्टर ऑल आखिरकार, बोथ असम एंड मिजोरम, बोथ के साथ एंड लगता है कोरिलेटिव कंजंक्शन। आफ्टर ऑल आखिरकार, बोथ असम एंड मिजोरम दोनों ही राज्य are part of the Indian Union, ये भारत संघ के हिस्से हैं, भाई अलग तो है नहीं, भारत का ही हिस्सा है। एंड इंटर स्टेट कोऑपरेशन, और कह रहा है कि इंटर स्टेट का मतलब है एक राज्य का दूसरे राज्य से, अ, कोऑपरेशन। एक होता है इंट्रा, इंट्रा का मतलब होता है विद इन, अगर इंट्रा स्टेट आता तो इसका मतलब एक ही राज्य के भीतर, और ये है एक राज्य का दूसरे राज्य को सहयोग। एंड कोहेजन, कोहेजन का मतलब होता है यूनिटी, और एकता आर सेंट्रल, वो मुख्य हैं। सेंट्रल का मतलब यहाँ पे वाइटल मान लो, इंपॉर्टेंट मान लो, सिग्निफिकेंट मान लो, किसके लिए? To the sanctity of the federal system. Sanctity मतलब क्या बताया था कि महत्वपूर्ण हो और महत्वपूर्ण इसलिए उसको प्रिजर्व करना चाहिए, उसको प्रोटेक्ट करना चाहिए। तो भारत जो संघ सिस्टम है, फेडरल सिस्टम का मतलब होता है कि भारत एक संघ है जो राज्यों से मिलकर बना है। तो भारत केवल आ, मतलब एक संघ का मतलब ये हो गया कि राज्यों के सपोर्ट से ही भारत बनता है, इसका मतलब ये है। तो फेडरल सिस्टम के सैंक्टिटी को सुरक्षित रखने के लिए ये बहुत ही महत्वपूर्ण है कि इंटर स्टेट कॉपरेशन हो और एकता हो। ठीक है, तो ये था आज के इस एडिटोरियल में। अब मुलाकात होगी कल शाम पाँच बजे एक नए सेशन के साथ। तब तक के लिए नमस्कार, थैंक यू वेरी मच।